नमस्कार क्लीन न्यूज लखनाओ में आपका स्वागत है यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके पेर आइकन को प्रेस करें क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आप जानेंगे लखनाओ के तमाम छोटे वंग बड़े खबर तो चलिए आप सभी सुरोतागना को क्लीन न्यूज की ओर से हैपी न्यूज यर की बधाई देते हुए खबर को सुरू करते हैं खबर के आन तक बने रहें जानते हैं आज की मुखे समाचार लखनाओ में 131 कड़ोर रुपे की लागत से बन रहे लाइट हाउस प्रोजेक्ट का पीम ने किया सिलान्यास जिहां पधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से पधानमंत्री आवास योजना के अंतरगत लखनाओं में 131 कड़ोर रुपे की लागत से बन रहे लाइट हाउस प्रोजेक्ट का सिलान्यास किया जिहां पधानमंत्री ने कहा कि सहर में रहने वाले गरीब हो या मध्यम वर्ग इन सब का सबसे बड़ा सपना होता है अपना घर वो घर जिसमें उनकी खुसियां सुक दूख बच्चों की परवरीस जूड़ी होती है लेकिन बीते वर्षों में लोगों का अपने घर को लेकर भरुसा तूटता जा रहा था परधानमंत्री ने कहा कि अब देश का फोकस गरीब और मध्यम वर्ग की जरूरतों पर है अब देश ने सहर में रहने वालों लोगों की समयदनाओं और उनकी भावनाओं को प्रात् कारागारों की सुरक्षा को और आर्थिक दुरस्ट करने के लिए जेल में PSC जवान होंगे तेनाथ जी हाँ परदेश के कारागारों की सुरक्षा को और अधिक चुस्त दुरोस्त करने है तू PSC के 823 आरक्षियों को बिभाग में दो वर्ष की परतिनियुक्ती पर तैनात किये जा रहा है इनकी तैनाती को लेकर अपरमुक्य सचीव ग्री आवनीस कुमार अवस्ती के अधिक्षित में आयोजीत एक उच अस्तर ये बैठक में फैसला हुआ अपरमुक्य सचीव ने बताया कि परदेश की कारागारों में जेल वाडर के रीक्त पदों के सापेक्ष PSC के 823 आरक्षियों को दो वर्ष की परतिनियुक्ती पर कारागर विभाग में तैनात किये जाने का निर्ने लिया गया है इस समझ में आवस्यक आदेश सिग्र ही जारी किये जाने के निर्देश दिये गये है महराष्ट, आंद्रपरदेश, तेलांगना और चुरावी नजरिये से सबसे महतपून पस्चिम बंगाल में सांगाठनी काम देखेंगे अभी तक वह उत्तरपरदेश का काम देखते थे, पर उनके लिए निर्धारित नयकार्यचेतर में उत्तरपरदेश का नाम नहीं है कुरोना काल में अलपसंख्यक चात्रविर्ती के लिए 50% अंग की बाधियता खत्म जी हाँ अल्प संख्यक समुदाई के 50% से कम अंग पाने वाले विद्यार्थी भी अब पोस्ट मेट्रिक और मेरिट कम मिन्स छात्रविर्थी के लिए आवेदन कर सकेंगे सरकार ने कोरोना काल में 50% अंग की बाध्यता खत्म कर दी है विद्यार्थीयों को मोका देने के रिए आवेदन करने की अंतिम तीथी भी बढ़कर 20 जनवरी की गई है अल्प संख्यक कल्यान विभाद के संयोक निर्यसक आर्पी सिंग ने बताया कि कोरोना की वज़े से इस साल चात्रविती योजना में आवेदन के रिए 50% अंग की बाध्यता खत्म कर दी गई हालांकि ये सिर्फ इस साल तक ही रहेगी गोरकपूर के जीला जज परमुद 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 सचीव नियाई नियुक्त जिहां गोरकपूर के जीला एवंग शत्र नियाईधी परमुद कुमार श्रीवास्तव दूती को परमुद सचीव नियाई एवंग बिधी परामर invasive के पदब पर नियुक्त किया गया है वे मोजूदा प्रमुक सचिव निया एवंग विधी परामर्शी जेपी सिंग दूतिय का अस्थान लेंगे इलहाबाद हाइकोट के रईश्टर जनरल अक्षे कुमार स्रीवास्तव की और से विरस्पतिवार को प्रमुद कुमार स्रीवास्तव दिती की नियुक्ती समंधी अधिसुचना जारी कर दी गई जीला जेल में डूटी के दोरान करमचारी पहनेंगे बोडी वन कैमरा जीला जेल में डूटी के दोरान कंचारियों वबंदियों के बीच होने वाले विवाद को कम करनेक और सुरक्षा के लिए जिल परसासन ने नहीं पाहल की है इसके तहट डूटी के दोरान जेल करमचारी वर्डी वन कैमरा लगाएंगे इसकी सुरुवात जल्द ही लखनव के जीला जेल में की जाएगी हलांकि योजना परदेश के दस जीला जेलों के लिए पहले चरण में लागू करने की तयारी है नए साल में यूपी के बजट से किसानों युवाओं को बड़ी उम्मीदें योगी सरकार के कारेकल का आखरी बजट जी हां परदेश वासियों को नए साल में कई नई सोगाते मिलेंगी कई पुराने काम पूरे होने से जिन्दगी आसान बनेगी तो चुनाई वर्स होने से तमाम अधूरे बादे वन नए एलान खुसियों की सोगात लाएंगे खास कर किसानों युवाओं को बजट से बड़ी उम्मीदे हैं वित्तिय वर्स 2021-22 का वजट योगी आधितिनात सरकार के कारेकल का आखरी बजट होगा या वित्तिय वर्स एक तरसे चुनावी वर्स भी है वर्स 2022 तक नई सरकार आएगी लिहाजा 2022-23 का वजट नई सरकार लाएगी ऐसे में भाजपा सरकार ने दोबारा सत्तामे वापसी को ध्यान में रखकर नया वजट लाने पर मथा पच्ची तेज कर दी है अपसर सरकार का गुसना पत्र खंगाल रहें कि अभी कोन से बादे अधूरे हैं मंदीर में दर्सन के साथ सुरू हुआ लखनव वासियों का नई साल का पहला दिन जिहां नय साल की पहली सुबा लोगों ने एक दुसरे को नवर्स की बधाई दी और धार्मिक अस्थल जाकर अपने इश्ट देव के दर्सन किये हनुआन सेतु मंदीर में सुबा से ही सुरू हो गया था मुख्य पुजारी चंद्रकांत दिवेदी ने बताया कि देर रात तक मंदीर के कपाट खुले रहे सुबा भोर में ही कपाट खोल दिये गए बिर्वल साहनी मार्ग स्थित पंचमुकी हनुमान मंदीर में सुबा सुन्दरकांड पाट के साथ नए साल का स्वागत क्या गया कन्या विवा योजना का जहांसा देकर दो किसोरियों को किया अगवा लखनाओ पुलिस ने औरयया से आरोपित को दबोच लिया यहां राज़ानी में गुरुवार को एक हैरान कर देने वाला ममला सामने आया कन्या विवा योजना के तहत सरकारी धनरासी दिलाने का जहांसा देकर दो किसोरियों को बहला फुसला कर साथ ले जाने के अरोपित को केसरबाग पुलिस ने गिरफतार किया है अरोपित लोगों को योजना के तहत रुपे दिलाने का जहांसा देकर ठागी करता था अरोपित के पास से मार्क सीट, आय और चरित्र प्रमानपत्र समित अन्नी दस्तावेज बरामद किये गए हैं लखनव में इन पांच अस्पतालों में वेक्सिनेशन का ड्राई रन दो जनवरी से होगा हर सेंटर पर तीन होंगे कमरे जिहां नए वर्ष में कोरोना वेक्सिनेशन अभियान सुरू करने के लिए यूपी ने कदम बढ़ा दिया है ऐसे में ठीका करन की तयारियां को परकने के लिए स्वास्त विभाग पुरुवा भ्यास करेगा दो जनवरी को राजधानी के पांच अस्पतालों में वेक्सिनेशन का ड्राई रन किया जाएगा सहर में 11 मार्च को पहला कोरोना का मरीज मिला था वहीं अप्रेल में वाइरस से पहली मोथ हुई थी अब तक राजधानी में 75,000 से जादा लोग वाइरस के चपेट में आ चुके हैं वहीं 1100 से अधिक की महमारी ने जान ले ली है अब नए वर्ष में वेक्सिनेशन से विमारी को हराने की उम्मीद जगी है ऐसे में महिनों से चल रही तयारियों पर गुरुवार को सासन में बैठक हुई नव चैनित 28 इंजिनियरों वा बेग्यानिकों को मिली तैनाती जिहां जल सक्ती मंतरी डॉक्टर महिन्दर सिंग ने विरस्पतिवार को उप्रलोक से वा आयोक से चैनित 28 इंजिनियरों वा भुबेग्यानिकों को तैनाती पत्र वित्रित किया सभी को मेरिट के अधार पर उनकी पसंद के मुताबित तैनाती दी गई इन में पाँच आवर अभियंता, नो सहायक, भूबोतिक वीद और 14 जल विज्ञानी अर्थात हाइडरोलोजिस्ट सामिल है जल सक्ती मंतरी ने सभी से इमानदारी वा निष्ठा के साथ काम करने का सुझाव दिया कहा उन्हें उम्मीद है कि सभी नवनियुक्त लोग सरकार की योजनाओं के क्रियानवन में लगन से काम करेंगे परसांत कुमार ने इस साल को वेक्सिनेशन और चुनाव के लिए अहम चुनोती बताया है जिहां अपर पुलिस महानदेसा कानून वेवस्था परसांत कुमार ने 2020 के आखरी दिन विरस्पतिवार को विभाग की उपलब दियां गिनाई उन्होंने कहा कि 2009 के मुकाबले 2020 में अपराद के हर चेतर में कमी आई है विभाग के लिए आने वाला साल कोरोना के वेक्सिनेशन और चुनाव के लिए अहम चुनोती है जिहां पुलिस मुख्याले पर मीडिया कर्मियों से कहा है कि अपराद में कमी की एक बड़ी वज़ा कोरोना के करण लोकडाउन भी था कोरोना से 12 हज़ार से अधीक पुलिस कर्मि संक्रमित हुए जिसमें 65 लोगों को जानगवानी पड़ी उन्होंने जानगवाने वाले पुलिस कर्मियों को सहीद बताया कईया परादी मारे गए जबकि काफी संख्या में गिरपतार हुए महिलाओं की सुरक्षा के लिए 1535 थानों पर महिला हल्पडेक्स बनाई गई जिहां लक्राओं में महिला कर्मियों को 102 पहिया पिंक पेट्रोल एवंग दस चार पहिया पिंक पेट्रोल वहान दिये गए पिंक बूत और पिंक आउट पोस्ट बनाये गए उन्होंने दावा किया कि 2020 में 52,823 पदों पर भरती की गई जिसमें 49,706 सिपाही और 3,117 दरवगा के पद सामिल हैं बड़े पेमाने पर प्रोनेती भी दी गई पुर्वमंत्री गायत्री परजापती के ठीकानों पर ED के चापे में सामने आई 38 कडोर की संपती जिहां परिवर्तन निदेसालाई की छापे मारी में पुर्व मंत्री गायत्री परजापती और उनके परिवार के नाम से लखनवु अमेठी, सुल्तानपूर, कानपूर, सीतापूर, रायबरेली और मुंबई में करीब 38 कड़ो रुपिय की संपतियां सामने आई है इनमें कई बेनामी संपतियां भी है, निदेसालाई इन संपतियों को जब्द करने की तयारी कर रहा है, इडी ने बुद्वार को गायत्री के लखनवु अमेठी वा कानपूर के साथ जिकानों पर छापा मारा था मुहनलाल गंज हत्याकांड में पुलीस का सबसे बड़ा खुलासा पांच लाक में कराए गए थी पूरो परधान की हत्या जिहां लखनव के मुहनलाल गंज के इंदरजित खेडा के पूरो परधान वव्यापार मंडल के अध्यक्ष सुजित पांडे की 20 दिसमबर को गोली मार कर हत्या कर दी गए थी इस हत्याकांड का खुलासा पुलीस ने कर दिया है मंगलवार रात को आसियाना इलाके में हुए मूट भेण में पुलीस के सहाथ दो सूटर लगे थे दोनों सूटरों ने कई राज उगले हैं जिहां पुलीस अधिकारी के मुताबित पुरोपरधान की हत्या के लिए साजिसकर्ताओं ने 5 लाक रूपे की सुपारी दी थी हत्या राजनेतिक वर्चस्त्व कायम करने के लिए कराई गई थी हलांकि पुलीस परपटिक के कारोबार की डिटेल खंगाल रही है वहीं दो साजिसकर्ताओं जेल में हैं उधर मुख के साजिसकर्ता की तलास करने की बात पुलीस ने कही है दोनों आरोपियों को पुलीस ने जेल भीज दिया है यूपी में देर रात और IPS अधिकारियों का हुआ परमोशन नवनित सिकेरा बने ADG जिहां सासन ने देर रात साथ और IPS अधिकारियों के परमोशन की सूची जारी कर दी केंदरे से अपर पुलीस महांदितरसक के तीन पद और स्थाई मिलने के बाद या सूची चारी की गई ऐसे में आब 1996 बेच के उन सभी IPS अधिकारियों का परमोशन हुआ है जो उत्तर परदेश में उपलब दे थे परमोशन पाने वालों में आगरा रेंज के आईजी एस अतीस गनेश, आईजी कानुन वरस्था जोती नरायन, पुलिस मुख्यालाई के आईजी वजट नावनित सिकेरा, आईजी फायर सर्वीस विजय प्रकास, आईजी वारानसी रेंज विजय सिंग मीना, डिजी पी कि लिए उचको सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले फटा फट सब्सक्राइब कर लें, साथ ब्याल आइकन को दबा दें, ताकि कोई अपडेट मीस ना हो